तो नमस्कार दोस्तों, आज की जो मैं वीडियो में लेकर आया हूं, ये हमारा जो टॉपिक होने वाला है ये मीडिया के ऊपर होने वाला है। जैसा कि दोस्तों हमारे पास जितने भी सारे स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंट को मैंने एक प्रॉमिस किया था कि हम आपको कुछ कोर्स से हट करके कुछ चीज़ें सिखाने वाले हैं। कोर्स से हट करके क्या चीज़ें सिखाने वाले हैं, यही सारी चीज़ें जो मैं आपको बताने वाला हूं। मीडिया का मतलब होता है कि हम लोग अपनी चीज़ों का प्रचार कैसे करेंगे। जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं, जो लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स सीख कर गए हैं, वो सभी लोग मोबाइल फ़ोन को चलाते हैं और मोबाइल फ़ोन के एक बेहतर यूजर हैं। और जितने भी सारे जो और भी लोग हैं जो हम लोगों से जुड़े होते हैं या हमारे पास कोई मोबाइल फ़ोन रिपेयर कराने के लिए आते हैं, मोबाइल फ़ोन ठीक करने के लिए आते हैं, ठीक कराने के लिए आते हैं या सामान लेने देने के लिए आते हैं, जितने भी सारे टोटल अराउंड में जितने भी सारे लोग जुड़े होते हैं, सब मोबाइल फ़ोन से संबंधित हैं। सबके पास मोबाइल फ़ोन के अंदर कोई ना कोई तकनीकी खराबी आती है तो हमारे पास ठीक कराने के लिए आते हैं। अब जो मैं इस कोर्स में लेकर गया हूँ, ये हमारा क्या मोटिव है और हमारा क्या मतलब है और हम आपको क्या चीज़ें ऐसी हैं जो हम आपको चीज़ें सिखाना चाहते हैं, जिसके माध्यम से सीख करके आप अपने मोबाइल फ़ोन बिजनेस को, मोबाइल फ़ोन के बिजनेस को ग्रोथ कर सकते हैं। अपने मोबाइल फ़ोन के बिजनेस को कैसे ग्रोथ कर सकते हैं, यानी अपने मोबाइल फ़ोन के बिजनेस को कैसे बढ़ा सकते हैं और इसको 2 गुना नहीं, 4 गुना नहीं, 6 गुना नहीं, 10 गुना नहीं, इससे भी कई गुना प्लस कर सकते हैं। क्यों प्लस कर सकते हैं? क्योंकि इतना बात आप भी सोचते होंगे, आपके पास वही लोग आएंगे, वही लोग आएंगे जो आपको जानते होंगे। जब तक आपको भैया जानेंगे नहीं, तब तक आपके पास कोई भी आदमी मोबाइल फ़ोन रिपेयर कराने के लिए नहीं आने वाला है या मोबाइल फ़ोन का कोई सामान नहीं लेने वाला है। क्योंकि आजकल के प्रेजेंट टाइम पे देखा जाए तो जितना भी सारा हमारा जो ज़माना है वो भैया socialmedia का है, socialmedia का है। मतलब socialmedia का मतलब क्या होता है, जितने भी socialmedia से जितनी भी सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं वही हमारे चारों तरफ घिरी हुई हैं। आजकल के अगर हम लोग जो मोबाइल फ़ोन जितने रिपेयरिंग का काम करते हैं या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का बिजनेस करते हैं, तो देखा जाए तो जितने भी सारे लोग रिचार्ज कराने के लिए आते हैं, तो रिचार्ज कराने के लिए कोई भी आदमी कॉलिंग का पैक नहीं खरीदता। हर एक आदमी का यही प्रायोरिटी रहती है कि वो इंटरनेट का पैक मांगता है। इंटरनेट का मतलब होता है सिर्फ इंटरनेट का एक ही काम है, इसको चलाना।
इंटरनेट का क्या काम है? इसका चलाना। अगर यहाँ तक कि मोबाइल फोन में अगर 2 रुपए भी किसी को देना चाहता है, 100 रुपए भी किसी को देना चाहता है, किसी से पैसा लेना चाहता है, तो भी वो इंटरनेट में ऐसी एप्लीकेशंस आ रही हैं जैसे फोन पे है, पेटीएम है, भीम है, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनके माध्यम से मनी पैसा ट्रांसफ़र करता है, वो भी इंटरनेट के जरिए करता है। वो भी एक हमारे socialmedia का एक पार्ट है, वो भी हमारी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो दोस्तों जो मैं इस टॉपिक के अंदर सिखाने वाला हूँ वो socialmedia की जितनी भी सारी एक्टिविटी हैं वो सारी एक्टिविटी को सिखाने वाला हूँ और सारी एक्टिविटी को बिल्कुल बेसिक लेवल से, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक मैं आपको कंप्लीट आपको सिखाने वाला हूँ। वैसे इस कोर्स को मार्केट में जितने भी सारे लोग होते हैं सब लोग डिजिटल मार्केटिंग नाम से इसको प्रेफर करते हैं। लोग बोलते हैं कि भाई आप डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स सीख लीजिए, या आपसे कहते हैं ऐसा काम करने के लिए आपको डिजिटल मार्केटिंग का काम सीखना पड़ेगा। और सबसे पहली बात होती है, यही सारी लोग नहीं जानते कि डिजिटल मार्केटिंग क्या है। डिजिटल मार्केटिंग का मतलब होता है all सोशल प्लेटफॉर्म को जब एक ही जगह से मैनेज किया जाए तो उन्हीं सारी चीज़ों को हम लोग डिजिटल मार्केटिंग कहते हैं। मतलब जितने भी सारी चीज़ें जो हैं, जो अगर आप एक ही जगह से मैनेज कर सकें, अपनी चीज़ों को दिखा सकें, अपनी सारी चीज़ों को समझा सकें, अपनी बात को कोई भी एक अपनी छोटी सी बात हो, उस अपनी बात को एक घर के अंदर दबे हुए कोने में बैठ करके और अगर पूरे ब्रह्मांड में अगर आप फैला सकते हो तो सिर्फ एक ही चीज़ से फैला सकते हो, वो इंटरनेट से। और इंटरनेट में जितनी भी सारी चीज़ें यूजेस होती हैं, जो आजकल के 90% जो यूज हो रहा है वो हमारा socialmedia यूज हो रहा है। तो जाहिर सी बात है अगर हमको अपने बिजनेस की ग्रोथ करना है, अपने बिजनेस को बढ़ाना है, तो जाहिर सी बात है हमको socialmedia पर एक्टिव होना पड़ेगा और सोशल की चीज़ों को अच्छे से वर्किंग करना पड़ेगा। अब सोशल की चीज़ों में हम लोग इस टॉपिक में हम लोग क्या क्या कवर करने वाले हैं, क्या क्या सारी चीज़ें सीखने वाले हैं, मैं आपको उसके बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात, socialmedia के अंदर जितने भी आजकल के प्रेजेंट टाइम पे देखा जाए 90% जितना भी यूजर होता है, अगर आप एक दिन के अंदर 1.5 GB, 2 GB, 3 GB जो भी डाटा होता है वो डाटा खत्म होता है तो कहाँ पर खत्म होता है? कहते नहीं, अगर आपको किसी भी चीज़ का ग्रोथ देखनी हो तो आप अपने जेब में, अगर आपको अपने जेब में पैसे बचाने हैं तो पैसे बचाने का मतलब होता है, आप ये देखिए आपके पूरे दिन भर में सबसे ज़्यादा पैसे कहाँ पर खर्चा होते हैं। आप गुटखा में खर्चा करते हो कि कोल्ड ड्रिंक में खर्चा करते हो कि खाना पीना में खर्चा करते हो कि दवाई में खर्चा करते हो? जिस चीज़ में खर्चा करते हो भाई जरूरत तो सबकी है। अगर चाय पीना है तो वो भी जरूरत है, गुटखा खाना है तो भी जरूरत है, अगर दवाई लेना है तो भी जरूरत है, और खाना खाना है तो वो भी जरूरत है। तो इंसान की ज़िंदगी में जितनी भी सारी चीज़ें हैं सभी चीज़ें ज़रूरत की हैं। अगर ज़रूरत की ना हो तो आदमी क्यों ले, लेकिन हमको देखना कहाँ पर हमारा ज़्यादा एक्सपेंस हो रहा है। उसी तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर इंटरनेट में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अगर कंज्यूम का क्राइटेरिया आता है तो वो इंटरनेट का आता है, डाटा का आता है। तो जब सबसे ज़्यादा डाटा का कंज्यूम एरिया तो सबसे ज़्यादा डाटा आदमी कहाँ पर यूज हो रहा है, तो डाटा सोशल जिन प्लेटफॉर्म में यूज हो रहा है तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर यूज होता है? यूट्यूब में यूज कर रहा है, फेसबुक में यूज कर रहा है, इंस्टा में यूज कर रहा है, जिसमें हमारा सबसे ज़्यादा यूजर जो है हमारा डाटा यूज कर रहा है, डाटा का कंज्यूम कर रहा है। अगर अपना पूरा डाटा पूरा दिन भर के अंदर यूज करता है, यहाँ तक कि अगर आजकल के टाइम पर देखा जाए तो इंडिया के अंदर आईपीएल चल रहा है, तो आदमी अगर आईपीएल भी यूज करता है तो भी वो भी इंटरनेट से यूज होता है, वो भी सोशल प्लेटफॉर्म में होता है। उसमें बहुत सारे दुनिया भर के प्रचार आते हैं, उन प्रचार को जो हम देखते हैं तभी आईपीएल टिका हुआ है, तभी आईपीएल चल रहा है। <clears throat> तो ये सारे सोशल प्लेटफॉर्म होते हैं। अगर हम लोग इन सोशल प्लेटफॉर्म को अगर अच्छे से मैनेज करना सीख जाते हैं तो अपनी चीजों को लोकल लोगों तक दिखा सकते हैं। चौथी चीज, गूगल। कोई भी ऐसी चीज होती है जो आपके लोकल में रहता है, आपके क्षेत्र में रहता है, अपने पास में रहता है, तो वो गूगल में क्या काम करता है, सर्च करता है। गूगल में किसी चीज को ढूंढता है कि जैसे मान लिया आपके मोबाइल फोन रिपेयरिंग की दुकान है, तो गूगल में 10 किलोमीटर, 12 किलोमीटर, 15 किलोमीटर आदमी कहीं भी कोने पर बैठ करके वो बोलता है मेरे मोबाइल फोन का स्क्रीन चेंज हो गया, कहाँ से चेंज कराएं। गूगल में ऐसा सर्च करता है। गूगल में सर्च करता है कि OnePlus T का डिस्प्ले कहाँ पर मिलेगा, वो ऑनलाइन सर्च करता है। लेकिन जब ऑनलाइन सर्च करता है तो ऑनलाइन सर्च करने पर वहां पर आपकी शॉप प्रेजेंट होनी चाहिए। क्या प्रेजेंट होनी चाहिए? शॉप प्रेजेंट होनी। जो सारी चीजें हम बताते हैं इन सारी चीजों को आप चाहें तो गूगल यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं, तो और भी इससे संबंधित बहुत सारी चीजें वीडियो आपको मिल जाएंगी। लेकिन दोस्तों ये जो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, ये मैं आपका अपना एक्सपीरियंस मैं आपको सिखा रहा हूँ। या हमारे जितने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, कम से कम सजी हजारों दसियों हजार ऐसे स्टूडेंट हैं जो आज आप लोग मोबाइल फोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, और वो लोग मोबाइल फोन रिपेयरिंग इन सारी चीजों को जब एक्टिविटी को मैनेज करते हैं तो उनको बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है। तो जब बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है तो मैं भी आपको उन चीजों को बताना चाहता हूं, ताकि हमारे जितने ऐसे लोग हैं जिन लोगों ने इन सब चीजों के बारे में नहीं समझा हुआ है या इनको बाद में समझ में आएगा, तो जाहिर सी बात है कम से कम वीडियो के माध्यम से आ जाए, पहले ही समझ में आ जाए। तो उनको गूगल में उनकी शॉप दिखनी चाहिए ताकि वो अपनी चीज़ों को दिखा सकें और उन चीज़ों को अच्छी तरीके से उन पर से काम कर सकें, और लोग उनके पास मोबाइल फ़ोन जो खराब है वो मोबाइल फ़ोन उनकी दुकान में आकर के ठीक करा सके। और आज मैं आपको बताता हूँ, मैं अपनी बात बताता हूँ, पूरे कानपुर के अंदर अगर आप सर्च करते हैं कि मोबाइल फोन रिपेयरिंग इंस्टीट्यूट या मोबाइल फोन रिपेयरिंग कहाँ से सर्च कराएं या Sagar market mobile phone repairing ऐसा करके सर्च करते हैं तो आपको मेरा जरूर मिलेगा। क्यों? क्योंकि मेरे पास दुनिया जान के जितने भी सारे कानपुर के अराउंड के जितने सारे आसपास के लोग होते हैं, सब लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयर कराने के लिए आते हैं। हम लोग यहाँ पर फ्री में मोबाइल फ़ोन बनाते हैं, उसका कोई पैसा कोई चार्जेस नहीं लगता। उसका सबसे बड़ा रीजन है कि हमारे स्टूडेंट लोग सीख जाएं, और उसमें से कुछ ऐसे भी मोबाइल फ़ोन होते हैं जो प्रीमियम फ़ोन होते हैं, उन प्रीमियम मोबाइल फ़ोन को हम लोग रिपेयर करते हैं और रिपेयर करने का उसका जो चार्जेस लेते हैं वो हमारा अपना चार्जेस होता है। लेकिन उसमें बहुत सारी ऐसी सेवा होती है, जैसे मोबाइल फ़ोन में ग्लास चेंज करना, मोबाइल फ़ोन में कॉम्बो चेंज करना, या मोबाइल फ़ोन में स्पीकर रिंगर माइक की प्रॉब्लम, मोबाइल फ़ोन में बॉडी की प्रॉब्लम, बैटरी की प्रॉब्लम, ऐसी चीज़ें होती है जिनका बहुत जाकर के मार्केट में जो जनरली फॉल्ट का जो लोग पैसा देते हैं तो हम लोग उसका पैसा कोई चार्जेस नहीं लेते, क्योंकि इसी बहाने हमारे बच्चे को, नए बच्चे को सीखने को मिलता है, उसको काम करने का मौका मिलता है, उसको तरीके के बारे में उसको गाइडेंस मिलता है।
क्योंकि हम आपको इतना सारा आप भी समझते हैं कि अगर कोई 15-20 हज़ार 30 हज़ार फीस में अगर इतना सारा मोबाइल फ़ोन खरीद के तो कोई नहीं सिखा सकता। आपको मैं बोलूँ अगर सीखने के लिए 2 मोबाइल फ़ोन खरीद लीजिए तो मुझे 20,000 देंगे नहीं, 40,000 रुपये का मोबाइल फ़ोन कहाँ से खरीद के लाएंगे सीखने के लिए। तो इसलिए दोस्तों मैंने ऐसी socialmedia के माध्यम से ही मैंने ऐसी एक्टिविटी कर रखी है ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा काम आता है और हम आपको अच्छी तरीके से सिखा पाते हैं। तो आप लोग भी गूगल से अपने बिजनेस को ऐसे फैला सकते हैं कि आपके लोकल के जितने सारे लोग हैं वो सारे लोग आपके पास आएंगे और आपके पास काम करने के लिए उनको यूज करेंगे। व्हाट्सएप का यूज कर सकते हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से भी आप आपका अपना प्रचार कर सकते हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से आप अपने लोगों को जोड़ सकते हैं। उसका क्या तरीका होता है मैं आपको इसमें बताऊंगा कि कैसे लोग आपके पास आएंगे, किस तरीके से आपको व्हाट्सएप के माध्यम से कनेक्टिविटी बनेगी और इसके माध्यम से आपके बिजनेस की कैसे ग्रोथ होगी, इन सब चीज़ के बारे में। उसके बाद all और भी बहुत छोटी छोटी बहुत सारी socialmedia की चीज़ें होती हैं। ये तो मैंने जनरली उन चीज़ों का जिक्र किया है जो हमारे पास अगर देखा जाए, आप लोग भी अगर मोबाइल फ़ोन यूजर होंगे तो मोबाइल फ़ोन में इनका सबसे ज़्यादा मोस्टली यूज करते हैं। जब सबसे ज़्यादा मोस्टली यूज करते हैं तो मोस्टली यूज करने का मतलब होता है कि इन्हीं के माध्यम से हम लोग अपने बिजनेस को अच्छे से फैला सकते हैं, अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं और अपनी ग्रोथ को पूरा अच्छी तरीके से एम्पलीफाई कर सकते हैं और लोग हमारे बारे में जानेंगे और हमारे पास काम कराने के लिए लोग आएंगे। तो इन सब चीज़ों को जो लोग मैं आपको बता रहा हूँ, इन सब चीज़ों को अच्छे से आप लोग नोट करें। आप नोट करने के बाद आप अच्छे से एक्टिव हो जाएं। अब चलिए बात करते हैं इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, इन सब चीज़ों के बारे में आप कैसे शुरुआत कर पाएंगे, शुरुआत करने का तरीका क्या है और उसका शुरुआत करने का वे क्या है। सबसे पहली बात हम लोग यूट्यूब के बारे में सीखेंगे कि यूट्यूब को हम लोग कैसे मैनेज कर पाएंगे, या हम आपको ये भी बताएंगे कि यूट्यूब के माध्यम से आप यूट्यूब से अर्निंग कैसे कर सकते हैं, यूट्यूब से पैसा कैसे कमा सकते हैं, या यूट्यूब के माध्यम से आप अपना प्रचार कैसे कर सकते हैं, या यूट्यूब के माध्यम से आप अपनी जो जानकारी है, अपनी इंफॉर्मेशन है वो लोगों तक कैसे पहुंचा सकते हैं, या आपके पास यूट्यूब के माध्यम से लोग कैसे ये जान पाएंगे कि आप भाई मोबाइल फोन के अंदर पावर आईसी डाल लेते हैं। भाई एक बात आप समझिए कि जब तक दुनिया जहान में दिखेगा नहीं तब तक बिकेगा नहीं, ये बात तो 100% है। अगर आप अपने मोबाइल फोन रिपेयरिंग की शॉप खोलते हैं तो मोबाइल फोन रिपेयरिंग शॉप का मतलब होता है आप जितना सारा सामान खरीद के आते हो, charger, hand free, data cable, battery, mobile phone, जो भी सब कुछ लाते हो, सब कुछ बढ़िया फर्स्ट क्लास स्क्रीन में सजा धजा के रखते हो। तो सजा धजा के रखते हो तो सजा धजा के मतलब समझते हो क्या होता है कि वो कस्टमर सामने आए तो उसको दिखना चाहिए। लेकिन दोस्तों टाइम चेंज हो गया, जमाना बदल गया, अब लोग आना ही नहीं चाहते।
आपके पास मोबाइल फोन नहीं चाहते कि आपके पास आए, वो वहीं से बैठे बैठे ये देख ले कि आप मोबाइल फोन में चार्जिंग कनेक्टर डाल पा रहे हो कि नहीं डाल पा रहे हो, आप मोबाइल फोन में सीपीयू बदल पा रहे हो कि नहीं बदल पा रहे हो, आप मोबाइल फोन में ऐसा काम कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। दोस्तों हम लोग पूरा दिन रिपेयरिंग करते हैं। पूरा दिन रिपेयरिंग करने में अगर देखा जाए तो 10 मोबाइल फोन आते हैं। 10 मोबाइल फोन में से कितना थर्ड क्लास काम करने वाला आदमी होता है, बिल्कुल थर्ड क्लास। अगर मोबाइल फोन रिपेयरिंग का काम सीखा है, पहली बात तो मैं आपको बताता हूँ, अगर उसने यहाँ से कानपुर से सागर मार्केट से E-TECH institute से अगर मोबाइल फोन रिपेयरिंग का कंप्लीट काम सीखा है, तो अगर वो अपने यहाँ पर थर्ड क्लास का काम आता है, उसके पास काम कर पाता अलग बात है, थर्ड क्लास का अगर उसके पास काम आता, थर्ड क्लास का मतलब होता है अगर एक दिन के अंदर एवरेज अगर 5 मोबाइल फोन आते हैं या 10 मोबाइल फोन आते हैं, तो 10 मोबाइल फोन में अगर 5 मोबाइल फोन भी ठीक करता है तो 5 मोबाइल फोन से सर जी उसका 1000, 1200, 1500 रुपया पूरा दिन का कहीं नहीं गया। पूरे दिन की बात मैं करता हूं तो पूरा दिन ये नहीं कहीं नहीं गया। जब पूरा दिन हम लोग काम करते हैं तो बस हमको क्या करना है, अपनी ही चीजों का वीडियो बनाना है, अपने काम करने के तरीके के, अपने काम करने के लाइफ स्टाइल के, अपने काम करने, कहते नहीं ऊपर वाले ने हर एक आदमी को भेजा जब नीचे, तो हर एक आदमी के अंदर कुछ ना कुछ यूनिक दिया है। क्यों? क्योंकि ब्रह्मांड में अगर लाखों आदमी है तो लाखों आदमी का शकल एक जैसा नहीं मिलता, उसका सेफ साइज एक जैसा नहीं होता, लेकिन है सब एक ही जैसा। तो जब सब कुछ अलग अलग है तो हमारे पास भी जाहिर सी बात आप पैसा ले। सॉरी वीडियो में माइक बंद हो गया, आप चेक करिए जरा।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अकाउंट को क्रिएट कैसे करेंगे, और मैंने आपको जो पिछला बताया वो सब आपको समझ में आना चाहिए। और अकाउंट को कैसे क्रिएट करें, दूसरी बात वीडियो को आप पोस्ट कैसे करेंगे, कोई भी वीडियो जो आपने बनाया है उस वीडियो को आप पोस्ट कैसे करेंगे। जब आपने वीडियो को पोस्ट कर दिया तो वीडियो पोस्ट करने के माध्यम से आप वीडियो में क्या सारी ऐसी बातें करेंगे, क्या ऐसी सेटिंग करेंगे, वीडियो को डालने का तरीका क्या होता है, या किस तरीके से अपनी बातें जो आप काम कर रहे हैं वो अपने काम को वहां पर प्रदर्शित कर पाएंगे। और देखिए socialmedia का जमाना है, socialmedia में वही सारी चीजें चलती हैं जो रियलिटी होती हैं। फेक करना, गलत चीज डालना, बेकार की चीजें डालना, वो तो समझ लीजिए भैया देसी भाषा में हम कहते हैं चुतियापा है। एक बार गलत डाल दोगे, दो बार गलत डाल दोगे, लेकिन उससे कोई जिंदगी नहीं कटने वाली। जितने भी सारे यूट्यूब में बहुत सारे जो लोग ऐसे हैं जिन लोगों को सक्सेस मिली है, सफलता मिली है, तो उन्हीं लोगों को मिली है जिन लोगों ने बिल्कुल सही तरीके से काम किया है। अगर आप अपने जीवन में सही तरीके से काम करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको सफलता जरूर मिलेगी। हो सकता है धीरे मिले, लेकिन आप फेल नहीं होंगे, आप लगातार आगे बढ़ते रहेंगे। तो आपको आगे बढ़ना है कि भाई बीच में काम करने के बाद खत्म करना है। चलिए, तो इन सब चीज़ों के लिए हम लोग कैसे काम करेंगे, इसके लिए हमारे पास पहले एक प्रॉपर अकाउंट होना चाहिए। तो पहले मैं YouTube के बारे में एक एक करके सारी चीज़ें बताऊंगा। अच्छा, मैं आपको कुछ एप्लीकेशन में आपको बताने वाला हूं। जो एप्लीकेशन है आप लोग क्या करेंगे, आप अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड कर लेंगे। आप उस मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करने का मतलब है कि सर मैं आप लोगों को जो डिजाइनिंग से चीज़ें होती हैं उसको भी आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप ये चीज़ नहीं सीख पाएंगे तो अपनी चीज़ को कैसे बता पाएंगे भाई? अगर आपको अपनी चीज़ को बताना है, किसी को कहना है, तो कुछ ना कुछ इशारा इशारा ऐसे तो कुछ करना ही पड़ेगा, कुछ ना फोटोग्राफ पिक्चर ऐसी चीज़ बनानी पड़ेगी। जब ऐसी चीज़ बनाएंगे तभी तो अपनी चीज़ को समझा पाएंगे। तो डिजाइनिंग करने के लिए आप लोग जितने भी सारे लोग हैं, सब लोग अपने मोबाइल फ़ोन में या अपने सिस्टम में, कंप्यूटर में कुछ ऐसी एप्लीकेशन है, उन चीज़ों को डाउनलोड कर लेंगे। उन डाउनलोड करने के बाद आप उनसे एडिटिंग करेंगे, पोस्टर बनाएंगे, बैनर बनाएंगे, थंबनेल बनाएंगे, इन सब चीज़ों को। जैसे सबसे पहली बात, काइन मास्टर, फिल्मोरा, कैनवा और कौन सी आती हैं, कैपकट।
Video edit. तो इस तरीके से बहुत सारी ऐसे इंटरनेट में बहुत सारी एप्लीकेशन है जो डिजाइनिंग से संबंधित आती हैं, जिसको आप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद उनको उपयोग करें। अच्छा, उनका उपयोग करने का जो तरीका है वो इंटरनेट पर दिया हुआ है, कोई ऐसा परेशान होने की बात नहीं है। इनका सब चीज़ों का वीडियो पड़ा है, काइन मास्टर है, फिल्मोरा है, कैनवा है, इनको कैसे यूज करें, इनको डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद इसमें आप अपना फोटो लगाएं, आपने जो मोबाइल फ़ोन ठीक किया उसका कोई फ़ोटो लगाएं, जहाँ पर आपकी दुकान है उसको एडिट करें, ये दुकान है मेरी, ये फलाना एड्रेस है, ये मोबाइल फ़ोन नंबर है। इस तरीके से ऐसा समझ करके आप अपना थंबनेल बनाएं, उसका फोटो बनाएं, उसको डिजाइन करें, ताकि जब इसको डिजाइन करेंगे तो डिजाइन करने के बाद ये तो तुमने बना लिया, <coughs> अब ये डिजाइन करने के बाद तभी तो आप लाखों लोगों को दिखा पाओगे। लाखों को लोगों को दिखाना कि नहीं दिखाना? अब इनमें से कुछ हमारा ऐड भी चलता है जिसमें पैसा लगाना होता है। जैसे आप, अब तो वो जमाना चला गया भाई कि गली गली पर्चा चपकाते घूम रहे हो। अगर गली गली पोस्टर लगाते घूमोगे तो क्या होगा, कौन काम करेगा? अब डिजिटल ही जमाना है, आप अपने मोबाइल फोन के माध्यम से, आप फेसबुक के माध्यम से, आप गूगल के माध्यम से, आप क्या नहीं चाहते कि भाई हमारी दुकान अगर मौदाहा में है और हमारी दुकान अगर बिहार पटना में है, तो पटना के आगे जितना 40-50 किलोमीटर के एरिया है, 50 किलोमीटर के रेडियस है, इस 50 किलोमीटर आदमी में अगर दसियों लाखों आदमी मोबाइल फोन यूजर हैं, तो वो सभी लोग हमारे मोबाइल फोन रिपेयरिंग के शॉप का वीडियो देखें कि हम लोग कैसे मोबाइल फोन बनाते हैं, हमारे पास क्या क्या लेटेस्ट लेटेस्ट इक्विपमेंट है, हमारे पास क्या लेटेस्ट चीजें हैं जिनके माध्यम से हम लोग मोबाइल फोन ठीक कर रहे हैं। तो वो जब देखेंगे तो बोलेंगे यार हमारे पड़ोसी में यार मोबाइल फोन में ग्लास चेंज करने वाली मशीन नहीं है, ये तो फलाने दुकान वाले इनके पास तो है, तो वो फिर आपके पास काम कराने के लिए आएगा। ऐसा हुआ है। मैं आपको बताऊं, मेरा एक स्टूडेंट है अमन है, जिसकी मोबाइल फोन रिपेयरिंग की दुकान है। उसकी मोबाइल फोन रिपेयरिंग में एक बात ऐसा हुआ कि वो एक मोबाइल फोन में ग्लास चेंज करा, एक मोबाइल फोन थे, उनका मोबाइल फोन का ग्लास खराब हो गया था। तो जब ग्लास खराब हो गया तो उसने अपने वीडियो में बोल रखा था कि हमारे मोबाइल फोन में ग्लास 250-300 रुपये में ग्लास चेंज हो जाता है। तो उसने अपने लोकल दुकान में जब पूछा तो उससे 450 रुपये बोला। जब 450 रुपये बोला तो 9-10 किलोमीटर रहने वाले थे, लेकिन जब उन्होंने उसका किसी कारण किसी सोशल तरीके से उन्होंने जब वीडियो देख लिया तो वीडियो में समझ लीजिए कह रहे हैं कि हमको वहाँ जाने में 10-15 रुपये किराया लगेगा, 10-15 रुपये किराया में हम पहुँच जाएंगे दुकान पर और उस मोबाइल फ़ोन को उसकी दुकान में जाकर ठीक करा लेंगे। उसको जानते नहीं थे, पहचानते नहीं थे, लेकिन फिर भी एक वीडियो के माध्यम से वहाँ तक चले गए। क्यों चले गए? क्योंकि उसने अपनी चीज़।
तो दोस्तों ये जितने भी सारी चीज़ें मैंने आपको बताया कि स्टूडेंट के बारे में से, <laughs> तो आप उन लोगों को समझें। और ये जैसे मैंने अपनी आईडी बताई है, मेरा मोबाइल फ़ोन नंबर है। और सबसे पहली बात क्या है कि हमारे पास एक जीमेल आईडी होनी चाहिए कि अब हम लोग की जीमेल आईडी कैसे बनाएंगे उसका तरीका समझेंगे। और पहली बात तो जितने भी सारे जो स्टूडेंट लोग हैं जो डिजाइनिंग से रिलेटेड हैं, जो एडिटिंग से रिलेटेड हैं, कि जो पोस्टर, बैनर, थंबनेल ऐसा कुछ बनाना है, इन सब चीज़ों के बारे में आप ये पहले डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इनको देखिए, 1 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 10 दिन थोड़ा सा वॉच करिए और इन पर थोड़ा सा बनाना सीखिए। क्योंकि आप कोई भी पोस्टर बैनर अगर आप बनाएंगे तो बैनर बनाने के बाद आपको उसमें से ये समझ में आएगा कि अपनी चीज़ को पहली बात आप प्रेजेंट कैसे करने वाले हैं। अब वो प्रेजेंट करने के 3 तरीके होते हैं, या तो आप बोल करके प्रेजेंट करें ऑडियो, या तो पोस्टर, या तो वीडियो। प्रेजेंट करने के 3 तरीके, पहला ऑडियो, पोस्टर, वीडियो। या तो आपकी आवाज़ सुने, या तो पोस्टर देखें, या तो आपको वीडियो देखें। इन्हीं सब चीज़ों को सोशल चीज़ों में आप प्रेजेंट करेंगे। अब मैं आपको आगे की वीडियो में, अगली वीडियो में मैं आपको दोस्तों ये बताऊंगा कि हम लोग ईमेल अकाउंट कैसे बनाएंगे, अपना जीमेल अकाउंट सॉरी कैसे बनाएंगे। और मैं आपको एक जीमेल अकाउंट प्रॉपर सही तरीके से मैं आपको बना के दिखाऊंगा। और उस बना के जीमेल अकाउंट बनाने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा यूट्यूब में अकाउंट कैसे बनाऊंगा। और यूट्यूब में अकाउंट बनाना तो छोड़ो, जितने भी सारे सोशल प्लेटफॉर्म है जैसे यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टा है, गूगल है, व्हाट्सअप है, इन सब चीज़ों में इसको कैसे अच्छे से सेट करेंगे और किस तरीके से इसको मैनेज करेंगे, मैं इनको यही मैनेज करने का तरीका मैं आपको सिखाने वाला हूं। ताकि हमारे स्टूडेंट बहुत काम तो कर रहे हैं लेकिन वो प्रॉपर वे में नहीं कर रहे हैं, उनको लोग नहीं जान रहे, वो अच्छी तरीके से काम करने को उनको तरीका नहीं पता। तो मैं इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सिखाने वाला हूँ ताकि आपको सोशल एक्टिविटी हो। और इस सोशल एक्टिविटी से हमारे पास बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो लोग आज इतना अच्छी एक्टिविटी कर रहे हैं कि उसके माध्यम से उनकी अर्निंग भी चालू हो गई, कुछ ना कुछ अपना पैसा भी कमा रहे हैं। तो जाहिर सी बात है, मैं चाहता हूँ कि हमारे पास और भी फ्यूचर में जितने सारे स्टूडेंट हैं उन लोगों को बेनिफिट मिले, फ़ायदा मिले। और इस वीडियो को जो मैंने आपको दिया हुआ है, आप वीडियो को पूरा अच्छे से देखें, वीडियो को वॉच करें। और जो लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आप इस वीडियो को और शेयर करें, ताकि आप जैसे और ऐसे भाई हैं जो लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग में काम कर रहे हैं लेकिन अपने बिजनेस की ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो को देख करके बिजनेस की ग्रोथ हो सके और वो अपने बिजनेस को बढ़ा सकें, अपने बिजनेस को फैला सकें। और अगर आप इस तरीके से सब चीज़ों के बारे में सीखना चाहते हैं तो वीडियो में हमारी और भी पिछली वीडियो पड़ी है, सोशल से संबंधित वीडियो है, उन वीडियो को देखें, हमारी प्लेलिस्ट में जाएं, उन वीडियो को वॉच करें। और अगर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, कंप्लीट सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे पास आकर के मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग को कोर्स को सीख सकते हैं। दोस्तों मैं एक बात आपको और कहना चाहता हूँ कि जितने भी सारे लोग हैं, जो लोग सब लोग सोशल चीज़ों से जुड़े हुए हैं, आप लोगों को तो मैं कहना चाहता हूँ कि चलिए आप लोगों के पास अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान है, आप लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का बिजनेस कर रहे हैं। इसमें से बहुत ऐसे लोग हैं जो लोग सोशल में जुड़े हुए हैं, काम तो बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन उनके पास अपना कुछ काम नहीं है, उनके पास दो पैसे की कोई अर्निंग नहीं है। आज मेरे पास बहुत ऐसे जो स्टूडेंट लोग क्लास करने के लिए आते हैं, सीखने के लिए आते हैं, इंस्टा है, फेसबुक है, उनके 100 के, यूट्यूब में देखा जाए तो यूट्यूब में 300-300, 400-400, 500-500 के हैं। लेकिन रही बात पेमेंट कितना कमाते हैं, 6,000, 7,000, 8,000, 5,000, 3,000, वो भी नहीं, 10,000, 8,000, 12,000, वो भी नहीं, कभी आया कभी नहीं आया, कुछ नहीं। लेकिन आपके पास एक परफेक्ट स्किल होनी चाहिए, वो परफेक्ट स्किल होनी चाहिए जिस स्किल की वजह से आप मार्केट में प्रेजेंट कर पाओ और आप 1000, 2000, 3000 डेली का अर्निंग कर सको, डेली का पैसा कमा सको। क्योंकि जब आपके पास एक परमानेंट सोर्स होगा तभी बहुत सारे टेम्परेरी सोर्स जनरेट होंगे। अगर एक आपके पास परमानेंट सोर्स नहीं होगा तो टेम्परेरी सोर्स तो टेम्परेरी होता है। अब वो टेम्परेरी परमानेंट कब बनता है? जब वो पूर्णतः अच्छी तरीके से विकसित हो जाता है। तो आप लोग भी एक अपने अंदर परफेक्ट स्किल जनरेट करें। जो लोग डिजिटल मार्केटिंग क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, डिजिटल मार्केटिंग के लाइन में काम कर रहे हैं, या मोबाइल फ़ोन के यूजर हैं, या बहुत सारा सब कुछ पढ़ाई कर लिया, एजुकेशन कर लिया, उसके बाद भी उनको कुछ चीज़ें नहीं मिल पा रही हैं, या पढ़ाई करने के साथ साथ वो चाहते हैं कि हमारे हाथ में एक ऐसा हुनर होना चाहिए जिस हुनर की वजह से मैं प्राइवेट सेक्टर से जुड़ सकूं। क्योंकि दोस्तों इतनी बात आप भी समझते हो, आप कहीं नौकरी के लिए, कहीं काम धंधे के लिए, कहीं किसी काम के लिए जाते हो तो सबसे पहली बात यही आदमी पूछता है कि आपको काम क्या आता है। तो हमारे पास काम क्या आता है वो हमारे पास परफेक्ट होना चाहिए कि हमको भाई मोबाइल फ़ोन टेक्नीशियन है, मोबाइल फ़ोन का अच्छा काम करते हैं। और आप देखेंगे आजकल के टाइम पे ऐसा कोई यूजर नहीं है जो मोबाइल फ़ोन ना चलाता हो या उसके पास मोबाइल फ़ोन ना हो। तो आप ये समय पर बहुत अच्छा कोर्स है, आप इस कोर्स को सीख सकते हैं, कोर्स को सीखने के बाद आगे बढ़ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।